अमा है क्या कोई अन्दर भाई हां है TT बता क्या बात है हां अमा बतला ना क्या के Самहिंक दर ना Hor ki तहें को जारिया था रास्ते में रात सिर्ग में तुम्हारे गर रुखना है को आपका पी लगता हूं हूं आपका आपकी sic हमती भ्याई है ना उसी के पास के गाउं सकूर पुरकाहूं ठीक है भाई आज अंदर भाई इसे तो बाहर बांदे इस पर दुनिया अपर की तो मक्की बैठी है अमा इसे बाहर ना छोड़ू यह तो मेरा खजाना है खजाना कमाल का आदमी है इसे खजाना पता रहा है बाहर बाहर आदमी के लाई है अज़ रहा है झाइ बाइगान अरे भाई मुल्ला सुए जाएगा आज उठेना अब हट यार बड़ा गंदिला आदमी है अब खट पावड़ी से साफ कर देता हाथ सान लिए बेकार में अमा भाई एक बाल्टी में पानी ला देना जरा जंगल फिनने जाना तो दबल ले जरा बाल्टी क्या कराएगा अमा वो बात नहीं है जरा लाओ तो सही दद तेरी का यार हमारे तो बाल्टी खराब कर दी तूने लीद खोल दी इसमें एक दो तीन चार पांच छे और ये साथ मस आ साथ हागे अब लालू अब ये तो पैसे हागे हैं इसने हाँ भाई ये तो वागे खा जाना है पर इस पर तो मक्की बहुत बैठी रहे हैं अब इसकी मक्यों पर मत जा नोटों पर जा और खरीद ले से फटा फट हाँ ठीक के रहा तू भाई जीजा जी ओ बहनोई साब अमा क्या बात है भाई इससे तो हमें दे दे आएं अबे जीजा के हो ये बहनोई मगर इसे नहीं दूगा कसम खुदा की अजी जीजा जी हम फिरी में थोड़ी ले रहे हैं आप अपने पैसे बताओ अमा क्या दे दोगे तुम इस खजाने का जो मांगो के सो दे देंगे अमा यार तुम अच्छे रिष्टेदार बने अच्छा लाओ 10,000 रुपे दे दू कोई बात ना 10,000 ले लो रिष्टेदार की बात है दे भाई लालू मुल्ला जी को मेरा मतलब जीजा जी को 10,000 रुपे दे देखा ठक लिया मुल्ला घर के घर ना भार जाना पड़ा ना किराय उठाना पड़ा हाँ अब हो जाएंगे हम मालो माल अबे बेटे हुसेन ले इस मुर्गी को मून दे जरा अबे ले तुन नोटों को सभाल है अल्ला इत्ते सारे नोट अबे चुपकर होट अब कालू अब कालू अब कालू रचल उठ देखा कितने पर से अगें इसने मैंने तो साज राइद इस उठ उठ कर घास खिलाई कितने मिले अब अब आभी तो एक भी ना मिला और देख अबे देख तो रहा हूँ यार अबे लेट डू सोगू फोल फोल का देख अबे चुपकर तो बना डाला मैंने सबका साला एक भी पैसा नी मिला और साली सड़ान इतनी आ रही है कि मेरा सिर फटा जा रहा है अबे सड़ान देख रहा पर नोट देख अबे इसमें नहाई कन्नी भी साला मुला जूट बोल गया हमारे से अबे तो चल पकड़ इसका जेवला चले साले के घर अबे कालू मर गये यह तो वही हो रहत है जो आमने ठकी थी हाँ यार आजाओ आगे को पीछे को क्यों खी सक अरी बेहन तु ठीक ठाक है हाँ भाईया इसका मतलब इसने अभी चीज परखवाई नहां है चलो अच्छा यह भी अरी बेहन बेहनों ही कहां है अमा आओ रिष्टेदारो कैसे हो बेठो अजी जी जाजी इसने तो एक पैसा भी नहीं हागा अमा एक दो वक्तों दूसरे के खुंटे पर जाकर भेंस भी दूदनी देती खसम खुदा की अबे बेटे हुसेन ओबे बेटे दिया नहीं अब दे दिया अई चांदी का अंडा जी हां हमारी मुर्गी रोज एक चांदी का अंडा देती है अई सोर क्यों मचा रहे हो क्या डाका डलवाओगे अबे तो के रिष्टेदारों से भी कोई बात चुपी रहती है अबे लालू हमारे भी वारे के नियारे हो जाएंगे इस मुर्गी को खरीद लो फटा फट बेहनाई साथ इसे तो तुम मक्यों के खजाने को वापस ले लो हमें तो तुम इस मुर्गी को दे दो अमा केसी बात कर रही हो चांदी के अंडे देने वाली मुर्गी को कौन दे देगा तुम्हें क्यो तुम हमारे जीजा ना हो सालों को दे दोगे तो क्या हो जाएगा हम भी तुम्हारे गुन गाएंगे और फिर अपनी के पैसे बताओ जीजा जी तुरी थोड़ी ले जाएंगे ना जी ना मुर्गी ना देवे हम ए तु चुपरे बेहन साले बहनोई की बात में बहन दखल देती अच्छी ना लगती बताओ जीजा जी कितने पैसे देदे हम इस मुर्गी के आपको हाँ बहनोई साफ बताओ अमा अमा कहतो तुम गलती रहो मगर जब ना ही मानते हो तो लाओ दो पंदरे हसार रुपे लो चलो पंदरे ही लो गिना अमा तुमने गिने सो हमने गिने अब बेटे अब है ओ बेटे जड़ा अपने मामो को मुर्गी पकड़ कर दे दो देखा केसा ठखा मुल्ला को चांदी का अंड़ा देने वाली मुर्गी पंद्रे हजार में अब पंद्रे हजार के तो इसके पंद्रे अंडे हमारे मजी आगा यू समझो कि मुल्ला को तम लूट के का गए देख रहा कालू मुर्गी को अंड़ा दिया ये नहीं हां भया देखता हूं ना दिया भया अब अच्छी तरह देख नीचे हाथ देखड़ देख नीचे हाथ तो दिया पर सलाब भीट में सन गया इसे बहां निकाल ले निकाल ली अब है मैं कटोरे लेकर बैठता हूं तु भीची से कभी अटक रहा हो और भीच और भीच इसके तब इट निकल गई अबे साले मुला ने धोका किया है अमारे हाथ चलो इसे भी उसके पास लेके चलते है अबे तेरे भाई याने वाले हैं जरा उरे को कान कर हम तोनों आपस में जगड़ा करेंगे कसम खुदा की अबे इनकी तो तकरार हो रही है हाँ यार चलो दिवार के उपर से जहां कर देखते हैं अब यह क्या मुल्ला मार दी अपनी भीवी अमा ऐसे तो ना जाने कित्ती दफा मार डाली मेंने हाँ जरा तुम बेठो और सुनाओ कैसे हो अब क्या सुनाएं सुनाने को तो बहुत कुछ आए थे पर तुम्हारे घर में लास पड़ी है पुलस आ गई तो हम भी पकड़े जाएंगे अमा मिया इससे बेबी कर रहा हो तुम ये तो माशायल्ला हर हपते का काम है मेरी बीवी को मारना और जिलाना मेरा जिलाना हाँ अबे बेटे हुसेन ओ बेटे हुसेन अबे जरा लाना मेरा थमसब तेरी अम्मी को जिन्दा कर लू लो अबबू देखो भाई ये मेरा थमसब इससे हो जाते हैं मुर्दे जिन्दे लो जरा साथ बार इसके उपर को गुमादो जरा तुमी गुमादो ने मुल्ला जी नहीं नहीं ये किसी दूसरे का हातों से गुमाना पड़ता है जनाब एक दो तीन चार पांच छे साथ अस्लाम वालेकुम मुल्ला जी अभालेकुम सस्थारा तेरे बगेर तो मैंने एक पल भी पुश्किल घुजा रहा हैं अब कालू मुल्ला जी कर थमसब को खरीद लो हाँ भाई बहुत मरें हमारे गाउं में कोई दारू पीके कोई जहर पीके हर आदमी जिंदा करने के पैसे लिया करेंगे हाँ अमा क्या खुसर खुसर करने लगे जी जा जी ना तो तुमारे गदेने पैसे हगे ना तुमारी मुर्गी ने अंडे दिये कम से कम इस थमसब को तो हमें दे दो अमा तुमारी बेहन का है ये अजी बेहनोई साफ बेहन की तो हम खुसामन कर लेंगे तुम भी तो हामी भर दो अमा कसम खुदा की कैसे आदमी हो तुम लाने ते तुमारे जिन्दगी पर दो अमा इतना लाल्ची भी नहीं होना थे तुम तो जिस चीज को देखते हो उसी को मांग बेटते हो अजी मांग क्या मुफ़त में रहे हैं आप अपने थमसब के पैसे बताओ अमा सारी चीजे खरीदी नहीं जाती है कसम खुदा की जी ऐसे मत करो तुम हमारे बेहनोई साब हो हम तुमारे साले हैं हाँ हाँ जीजा जी हम भी तो तुमारे रिष्टेदार हैं हमा कोई जीजा कोई बेहनोई कसम खुदा की ये लालच के हिलवारिया है तुमसे ना ये बात ना है तुम तो हो यी हमारे जीजा बता दो अपने थंसब के पैसे अमा अब जब तुम नाही मानते हो तो लाओ दो बीस हजार रुपे जीजा जी बीस तो कुछ जादा है देखो न तो पहले उसने पैसे आगे और नाही मुर्गी ने चांदी का अंड़ा दिया चलो तो रहने दो ना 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 कोई बात ना है जिर इस्तिदार, दार बनो या सूली, लो पैसे थामो, पूरे बीस अजार हैं। चल साले मुल्ला, कहां तक चलेगा, अब के ठक लिया ना बुरी तर है, अब ये तो करोड़ रुपे की चीज है। हां, कोई बहुत बड़ा सेट जिन्दा कर दिया ना, तो अकेला इप पचास जार रुपे दे देगा। पचास? एक लाग भी दे देगा कोई। हां भाईया, आज तो भाबी भी आ लेगी अपने पीहर से। हां। तो बस उसे ही जाकर सुनावेंगे खुसखाबरी। ले भाई पकड़ मुल्ला जी का थमसब। अरे नास गए, मुझे क्यों पकड़ावें, अपनी भेन को पकड़ा मुल्ला जी का थमसब। अबे बड़ी करामाती चीज आए, बीस हजार की है। अई तो मेरे हाथ में क्यों दे देवे हैं परेकुरा करामाती है तो। अबे तुछे महीने पियर रहाई, मगर तेरे को अकल नहीं आई। अई मेरे में तो है, मगर तेरे में ना है अकल। बीस हजार का ये मुझसल खरीद के लाया। तुझे इसके गुण की भी खबर है। क्या गुण है इसमें। ले तो पहले तुझे इसके गुणी दिखा दूमें। ले। अरे महीया मैं तो मार दी। पड़ी रहे, अब थोड़ी देर में चिंदी करेंगे। अबे भाईया, अब तो कर ले अपनी बहु को जिन्दा। कम से कम खाना तो बना लेगी। ला, मुल्ला जी का थम से बुठा कर ला। तो ले भाई। अरे भाई पड़ोसी, जरह उरही है। आज ये बताओ क्या बात है। भाई, जरह साथ बार इसे मेरी बहु कपर को घुमा दे। उपरी हाथ से सत पताओ इसका। बाउ। एक, तो, ती, चार, तार, छे, ला। अरे या तो ना उठी भाई। अरे कभी हमारे सुनने में गलती रह गई हो भाई। चौदे बार घुमा दे। अरे यार, यह तो अभी भी ना उठी। भाई, 32 बार घुमा दे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, सार, आट, ना, दस, ग्यारा, अब यार, यह तो अभी भी नी उठी भाई। चल भाई, चौदे बार घुमा दे। जो भाई, मेरे तो आद उखन लगे, अपने आप भमालो, बला मुर्दे भी कहीं उठाग रहे क्या। भाई कालू। हाँ भाई लालू। भाई, मेरी बहु मरवादी। अब ने बक्सेंगे साले मुल्ला कू। हाँ, चल साले कू बोरी में बंद करका नदी में फैक कांगे। चल भाई मुल्ला, बहुत बेहनों कहा तुझे हमने, आज नदी में बाहेंगे। अमा अपनी बेहन को बेवा बना रहे हो। अब कौन बेहन, किसकी बेहन, साले बरबाद कर दिये तुने हमें। आपधानल आपनाल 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 झाल झाल भाई लालू मुझे तो लेटरिंग करनी है यार दर्द साथ मेरे पेट में भी हो रहा है चल रगी से उतार कर हाँ चल झाल झाल अबे क्या पिल्ला मून रखा है इस बोरी में अबे तो रो क्यों रहा है बोरी में बड़ा हुआ अबे तो मेरा करवा दे मेरी भी तो साधी नहीं हुई अबी अबे तो आजा बोरी में और मुझे निकाल दे हो जाएगा तेरा निकाल अबे तो अबे तो अबे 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 इसका दो बजन बढ़ गया अबे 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 तो कालू कड़ सालेगा कलने आओ भैक नदी में ले बेट्टे मुल्ला जा जननत में खुल्ला अबे उसे इनके अम्मी क्या पका लिया अई सर्जम गोस्त बनाया है माशाल्ला ला लिया बैठो जना भी लाती हूं क्यों भी कालू है कोई हमसे बड़ा चालू हमने मुल्ला का नाम और निजान ही मिटा दिया हां मगर उस मुल्लन की तो सोच बेचारी रातों को तारे गिन रही होगी पर उसे तो हमने बेन कहा है तो अब लेन कह देंगे क्या फरक पड़ता है अबे मुल्लत है वो रहा है चल बे उसका बाई है वो बाई नहीं वो यह साला नोट गिन रहा है अमा आओ रिष्टेदारो क्यों रुक गए बाई वाह साले हो तो तुम जेसे वर्ना हो नहीं अबे तो यह था हम नदी में डालाए थे अमा क्या खाक डाली आए किनारे पर डाला था जरा सा अंदर को डालते तो कसम खुदा की मदा आ जाता वो क्यों अमा उस नदी में खजाना था हैं खजाना हां खजाना मुझे तो किनारे पर इतने नोट मिल गए कि उसी दिन से गिन रहा हूं मखर गिने नहीं जारी है लालू, हाँ भाई कालू, कितने दिन हो गए मुल्ला को नदी में फैके, तीन अपते, और तीन अपते से नोटी नहीं गिने जा रहे, हाँ रहे, अमा जब मुझे तुमने नदी में फैका, तो मैं खजाने पर जागी रहा, मुझसे खजाने का मालिक बोला, कि जो भी आदमी क किसी दूसरे के हाथो इस नदी में फेका जाएगा वही सारा खजाना ले जाएगा तो जी जा जी हमें भी फैक दो ना उस नदी में चल बे रिष्टेदार फेके जाते हैं नदी में क्यों हमने ना फैक दिये तुम तुम हमें फैक दो अबे तो अपनी भेन से तो पूछ लो अरे भेन, कहते ना भेनोई से, भेक देंगे हमें भी नदी में जल्दी से, हाँ हाँ बोबो, निकाल लावांगे हम भी थोड़ी सी मोहरा सर्फिया, अबे क्या खयाल है, ये वो ही है जिनोंने तुझे पांसो रुपय में सोने की चीज दी थी, आई तो दे दो न तुम भी य हाँ बेनोई जी, जल्दी चलो, अगर खबर पड़ गई, तो हमसे पहले न जाने कितने लोग जागे रहेंगे उसमें, चलो तो मियाँ अमा घुसो अपनी अपनी बोरी में फटा फट, चलो भाई लो बेनोई जी, बांदो कसके बोरी का मूँ, लो जी जाजी, मेरी बोरी का मूँ भी बांदो अमा तैयार हो, हाँ, हाँ, फैबर जल दी, चल सितारा, लगा सहारा येलो चल सितारा, उठा दो बारा येलो पर भी सली नियां सिस्ट ऑब निकाल वुलाः मुला आम मुला निकाल भार सिस्ट शा निकाल है मुला भार मुला भार निकाल जुब भार!! अमा अमा लाल्ची इनसान तो डूबता ही है सदा और ठक बहुत बुरे तज़र ठक जाता है देखो मिया मुल्ला नसरुदीन की बियू पर हाट डालने का अंजाम आप भी कभी मट डाले हैं